हेलो एविवन आज हम लोग चवर्ण को पहले पहचानेंगे फिर उसको लिखना सीखेंगे चवर्ण से बने सब्दों को जानेंगे सबसे पहले मैं आपको चवर्ण से बने कुछ सब्दों को दिखलाती हूँ चौसे चार चौसे चीटी चौसे चूहा चौसे चीनी चौसे चर्खा अब मैं आप लोग को चवर्ण लिखना सिखलाती हूँ आपने चवर्ण को देखा चवर्ण से बने कुछ सब्द को आपने देखा उससे बने कुछ आक्रितियां आपने देखी जैसे चर्खा, चीटी, चीनी, चार, आदि अब मैं आपको चो वर्ण लिखना सिखलाती हूँ चो वर्ण लिखने के लिए सबसे पहले मैंने एक छोटा सा स्लिपिंग लाइन डाला उसके बाद मैं यहां से कर्प लाइन डाली हूँ और ये एक स्टैंडिंग लाइन और ये इसका मैंने हेड बनाया चो लिखने के लिए बच्चे फिर आप ध्यान दोगे एक sleeping line ये हलका हमने कर्व बनाया फिर एक standing line से इसको attach किया और ये मैंने चो का head बनाया तो आपने चो बर्ण लिखना शीखा चो बर्ण सबसे पहले आप लोगोंने पहचाना चो बर्ण से बने कुछ सब्दों को देखा अब मैं चो बर्ण से जुड़ी एक कविता आप लोगों सिखलाते हूं चो से चडखा चलता जाए देखो कैसा सूत बनाये बच्चो अब बारी आती है चो बर्ण से जुड़ी कहानी की जिसको आपको ध्यान से सुनना है उसमें मैं चो बर्ण से सुरू होने वाले बहुत सारे सब्दों को बताऊंगे जिसको आपको केरफुली सुनना है अब मैं चो बर्ण से सुरू होने वाली कहानी को मैं बताती हूं एक दिल की बात है चंचल की मा चंचल के लिए मीठे चावल वाली खीर बना रही थी तभी चंचल की मा को ध्यान हुआ अब ये घर में चीनी नहीं है उसने चंचल को बोला चंचल बगल के चाचा जी के हां से आप चीनी चार सौ ग्राम खड़ीद करके लाओ चंचल आराम से मस्ती में अपने दुकान वाले चाचा के हां गई उसने दुकान वाले चाचा को बोला चाचा मुझे चार सौ ग्राम चीनी चाहिए तभी चंचल की नजर बहुत सारे चूहे पर पड़े और दूर कोने में चीटी चीनीयों को चटकारे लगा के खा रही थी यह देखके चंचल को बहुत गुस्सा आया उसने चाचा को बोला चाचा चांदनी रात में चौकोर पड़ा था चौकोर पिजरे वाली चूहे दानी लगाओ और कोने में हल्दी लगाओ जिससे चीटी भाग जाएगी और इस तरीके से चंचल ने दुकान बाले चाचा की नगत की बताओ बच्चो ये कहानी तुमको कैसे लगी और बच्चो आपको बताना है चवर्ण से कोई ऐसे मिठाई या फल का नाम जो आपको पसंद हो हाँ च से चेरी च से चमचम मिठाई च से चास्मी वेरी गूद अब बच्चो बताओ च वर्ण से आपने कौन कौन साथ इस सिखा जो इस कहानी में आया था च से चंचल च से चमचम च से चीटी च से चटकारे च से चकोर बहुत सारे असे सब्द थे जो च से आया अब बताओ बच्चो ये कहानी धीन मज़़ार फिर से हम लोग च वर्ण से जूड़ी उसका वीता को हम लोग परहेंगे च से चर्खा चलता जाए देखो कैसा सूत बनाए फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में छो वर्ण से जुड़ी एक मज़ेदार कहानी लेके आऊंगे तब तब के लिए बाई बाई अगर हमारा वीडियो पसंद आया दो लाइक, कॉमेंट, सेर करना ना भूले तब कर दो लेक्ट लेक्ट बाई